जय Hind friends, good morning and स्वागत आपका pramod sir Varanasi में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे upsssc द्वारा जो van daroga की वैकेंसी निकाली गई थी, इसके रेफरेंस में बात करेंगे कि van daroga का physical का नोटिस कब आने वाला है, van daroga की physical को कैसे क्रैक करें और van daroga का physical कब होगा, ठीक है, और फाइनल कट ऑफ लगभग कितनी रहने वाली है, इसके रेफरेंस में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दें कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल के साथ जुड़ जाइए, आपको यहाँ से बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी मिलती है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो यहाँ पर एक एक करके सभी क्वेरी को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल पेशेंस के साथ वीडियो को देखिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं van daroga upsssc के द्वारा van daroga की वैकेंसी निकाली गई 2022 में, ठीक है। और यह कितने पदों के लिए, 701 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई थी। और कब इसका एग्जाम हुआ था, तो 30/4/2023 यानी 30 अप्रैल को इसका एग्जाम हुआ। आंसर की आपको देखने को मिली 6/5/2023 को। रिवाइज्ड आंसर की आपकी आई 7/6/2023 को और रिजल्ट जो प्रकाशित हुआ 27/9/2023 को। और 701 पोस्ट के लिए सोलह सौ सत्तानवे लोग जो है क्वालिफाई कराए गए, ठीक है। यानी पीईटी के लिए, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए सोलह सौ सत्तानवे कैंडिडेट्स को यहाँ पर पास किया गया है। यानी अगर आप देखेंगे 2.4 टाइम्स यानी 2.4 गुना अभ्यर्थियों को पास किया गया है। कट ऑफ क्यों ज़्यादा गया, इस पे भी बात करेंगे। पहले यहाँ पर देख लीजिए कितनी वैकेंसी थी। पोस्ट नेम आपका फॉरेस्ट गार्ड था, van daroga। जनरल में 288 सीटें, ईडब्ल्यूएस में 70, ओबीसी में एक सौ तिरसठ, एससी में 160 सीटें, एसटी में 20 सीटें। टोटल ओवरऑल आपकी 701 सीटें हैं। अब कट ऑफ कितना गई, कट ऑफ आपका यूआर, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी सभी का इकहत्तर पॉइंट फाइव जीरो यानी साढ़े इकहत्तर आपका कट ऑफ गया। एससी की बात करें छियासठ पॉइंट टू फाइव और एसटी की बात करें तो इकसठ पॉइंट टू फाइव और फीमेल की बात करें तो सिक्सटी फाइव पॉइंट टू फाइव यहाँ पर कट ऑफ गई। वहीं पर एक्स सर्विसमैन की बात करें तो 48 कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिली। अब देखिए यहाँ पर जो इसके पहले आपने देखा जो वनरक्षक का था, वनरक्षक में 655 सीटें थी और वहां पर कट ऑफ कम गया। उसके पीछे कारण क्या था, वहां पर 8.6 जो है गुना अभ्यर्थियों को बुलाया गया। लगभग 5630 अभ्यर्थियों को वहां पर कॉल किया गया था रनिंग के लिए। इसी की वजह से वहां कट ऑफ कम गया। और यहाँ कट ऑफ ज़्यादा जाने की वजह क्या है, केवल 2.4 गुना अभ्यर्थियों को ही, लगभग मान के चल सकते हैं कि लगभग 2.5 गुना अभ्यर्थियों को ही यहाँ पर मौका मिला, ठीक है। लगभग 2.5 गुना अभ्यर्थियों को बुलाया गया वैकेंसी का। इसी की वजह से कट ऑफ यहाँ पर थोड़ा सा हाई चला गया। अब देखिए बात आती है कि अभी फिजिकल होने के बाद कितना कट ऑफ आपका बढ़ने वाला है, तो इसके विषय में थोड़ा सा बाद में बात करते हैं। अब बात करेंगे फिजिकल नोटिस आपको कब देखने को मिलने वाली है। तो फिजिकल नोटिस आपको जनवरी मंथ में देखने को मिलेगी और आपका फिजिकल जनवरी के लास्ट और फरवरी के 15 फरवरी के पहले आपका फिजिकल होने के ज़्यादा चांसेस है। जो सूचना मिली है इसी के ऊपर जो है बेस्ट वीडियो आप बनाया गया है, ठीक है। तो जो सूचना मिल रही है आपके फिजिकल के जो पॉसिबिलिटी है जनवरी के लास्ट में और फरवरी जो कि 15 तारीख से पहले आपके फिजिकल होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो जो इसमें फिजिकल क्राइटेरिया है इस चीज़ को आप समझ लीजिए, उसको करते रहिए। अब फिजिकल की जो जो क्राइटेरिया एक बार देख लेते हैं। तो फिजिकल की क्राइटेरिया क्या है, फिजिकल एलिजिबिलिटी, यहाँ पर हाइट एक एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर। चेस्ट की बात करें तो 84 से 89 रखा गया है। वॉक ऑन फुट की बात करें, पैदल कितना आपको चलना है, तो 25 किलोमीटर पैदल चलना है, ठीक है, 25 किलोमीटर पैदल चलना है। तो कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करिए कितना आप लोग डेली पैदल चल रहे हैं, क्योंकि बिना प्रैक्टिस के तो होगा नहीं भाई, 25 किलोमीटर कम थोड़ी ना होता है। तो कितना आप लोग पैदल चल रहे हैं आप लोग कमेंट जरूर करिए, क्योंकि अभी से आप इस चीज़ के लिए प्रिपेयर रहिए, ताकि देखिए जो बिल्कुल बॉर्डर पे हैं, जैसे इकहत्तर पॉइंट आपके साढ़े इकहत्तर कट ऑफ गया है, साढ़े इकहत्तर कट ऑफ गया है, तो थोड़ा सा जो इसके ऊपर है वो बिल्कुल अपने आप को सेफ जोन मान के तैयारी करें। यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपका सिलेक्शन 100% होगा, ठीक है। ईश्वर की कृपा रहेगी, आपका सिलेक्शन 100% होगा, आपकी नौकरी लग जाएगी, ये मेरा वचन है। और आप अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए, अगर नहीं भी स्टार्ट किए हैं, I hope कि आप इसका वॉकिंग वगैरह कर रहे होंगे, तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोग कितना वॉकिंग डेली करते हैं। तो यहाँ पर 25 किलोमीटर आपको वॉक करना है 4 घंटे में। वहीं फीमेल की बात करें तो 14 किलोमीटर वॉक करना है 4 घंटे में, ठीक है। यानी समय तो बराबर है, लेकिन यहाँ पर मेल का मेल का यहाँ पर 25 किलोमीटर है, फीमेल का 14 किलोमीटर है। तो आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि आप लोग की तैयारी कैसी चल रही है। बाकी आप लोग निश्चिंत रहिए, ईश्वर की कृपा आप पर आपकी रहेगी और आपकी नौकरी 100% लगेगी और आपके माता-पिता का सपना जरूर पूरा होगा आपकी बार फॉरेस्ट गार्ड यानी वन रक्षक van daroga में, ठीक है। और आपको एक बात बता दें कि यहाँ पर जो कट ऑफ गई है इकहत्तर पॉइंट फाइव जीरो एपीटी के लिए, तो अगर इसे जस्ट ऊपर है, ठीक है, मान के चलिए 72 है या बहत्तर पॉइंट फाइव जीरो, तो इसी के रेंज में आप एकदम बिल्कुल सेफ जोन में है, इससे ऊपर कट ऑफ नहीं जाने वाली, क्योंकि फिजिकल थोड़ा सा टफ होता है, इसके वजह से यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट्स बाहर भी होते हैं। तो आप, आप लोग अपनी तैयारी को अच्छे से करिए ताकि 2024 में नौकरी 100% आपके हाथ में हो, ठीक है।
तो आशा करता हूँ यहाँ से जो भी क्वेरी आपके मन में रही होगी सारी क्वेरी यहाँ पर सॉल्व हो गई होगी। अगर इसके रिगार्डिंग और कोई आपको डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए, क्योंकि कमेंट बॉक्स बिल्कुल ओपन है आपके लिए। तो बस आशा करता हूँ आपके लिए जो नया वर्ष है खुशियाँ लाए और 2024 में आपको सरकारी नौकरी मिल जाए, ठीक है। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आपकी सरकारी नौकरी van daroga में लग जाए, ठीक है। तो बस इसी के साथ आज की वीडियो को विराम देता हूं। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल के साथ जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, खुश रहिए, मस्त रहिए।